अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि कुछ पहलवानों ने भारतीय कुश्ती संघ पर मानसिक रूप से प्रताड़ित करने का और उनके साथ यौन उत्पीड़न का गंभीर आरोप लगाया है। और आप सभी जानते हैं कि भारतीय कुश्ती संघ की अगर हम लोग बात करें तो ये भारत में कुश्ती का एक सर्वोच्च निकाय है और इसका मुख्यालय आप लोगों को नई दिल्ली में देखने को मिलेगा। इसे आप लोग शॉर्ट में डब्ल्यू एफ आई के नाम से भी जानते हैं। और इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं कौन? बृजभूषण सिंह। कौन है? बृजभूषण सिंह। और ये भारतीय जनता पार्टी के लोकसभा सदस्य भी हैं उत्तर प्रदेश से। तो इनके ऊपर भी आप देखें आरोप लग रहे हैं। तो हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं और ये समय समय पर आप देखते हैं काफ़ी चर्चा में भी बने रहते हैं। और एक बात आप लोग याद रखिएगा, आरोप लगना और आरोप सिद्ध होना एक बहुत बड़ी बात होती है। जमीन आसमान का दोनों में फर्क देखने को मिलता है। तो अब आपकी इसकी जांच होगी और जांच के बाद क्या रिजल्ट आता है वो मायने रखेगा। अगर एक बार आप लोग उत्तर प्रदेश को देखना चाहें, क्योंकि उत्तर प्रदेश से आते हैं और वैसे भी आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश राजनीति की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसकी राजधानी लखनऊ है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। राज्यों में बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड से लगती है। योगी आदित्यनाथ यहाँ के चीफ मिनिस्टर यानी कि मुख्यमंत्री हैं। विधानसभा में आप देखेंगे 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें आपको देखने को मिलेंगी। और आप देखते हैं कि राजनीतिक विश्लेषक कहते हैं कि जो दिल्ली की गद्दी है ना, उसका रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर जाता है, क्योंकि आप देखिए 80 सीटें लोकसभा में हैं और अधिकतर प्रधानमंत्री आप देखेंगे उत्तर प्रदेश से ही निकल के आए हुए हैं। वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी साहब बनारस से चुनकर आते हैं, लोकसभा सदस्य जाते हैं। ठीक है, अगर हम लोग बृजभूषण शरण सिंह की बात करें तो इनका पूरा नाम क्या है? बृजभूषण शरण सिंह। इनका जन्म 8 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को बिशनौरपुर गोंडा उत्तर प्रदेश में हुआ था। हिंदू हैं और इनके पिता का नाम श्री जगदम्बा शरण सिंह और माता का नाम श्रीमती प्यारी देवी सिंह और इनकी पति पत्नी का नाम श्रीमती केतकी देवी सिंह है।
और आप देखेंगे कि इनके दो पुत्र हैं, एक पुत्री है। अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें तो M A L L B Saket महाविद्यालय अवध विश्वविद्यालय फैजाबाद से इन्होंने शिक्षा ली हुई है। एक कृषक हैं, सामाजिक कार्यकर्ता भी हैं, संगीतकार भी हैं, खिलाड़ी भी हैं और शिक्षा शास्त्री भी हैं और भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं। और भारतीय जनता पार्टी की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं कि 1980 में इसकी स्थापना हुई थी। इसके संस्थापकों में आप देखेंगे अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। आप देखेंगे कि बृजभूषण शरण सिंह उन्नीस में बृजभूषण शरण सिंह ने पहली बार छात्र संघ चुनाव लड़ा और भारी मतों से जीत हासिल की। इसके बाद से ही पूर्वांचल के जिलों में वे एक युवा नेता के रूप में चर्चित होने लगे। लोगों की माने तो कुश्ती, दंगल, दौड़ और घुड़सवारी में क्षेत्र के लोग उनके नाम पर शर्त तक लगा देते हैं। और छात्र राजनीति से उन्होंने उन्नीस सौ सतासी में पहली बार गन्ना समिति के चेयरमैन का चुनाव लड़ा और जीत हासिल की। और 1988 में बीजेपी के संपर्क में आए और हिंदूवादी नेता की छवि बनी इनकी। और बीजेपी के संपर्क में आने के बाद बृजभूषण ने पहली बार एमएलसी का चुनाव लड़ा, लेकिन चौदह वोट से ये हार मिली थी इन्हें। और दूसरी ओर राम जन्मभूमि आंदोलन भी तोल पकड़ रहा था उसी समय। और अयोध्या के महंत रामचंद्र परमहंस, नित्य गोपाल दास और हनुमानगढ़ी के स्वामी धर्मदास समेत तमाम संतों का आशीर्वाद लेकर वो मंदिर आंदोलन में सक्रिय हो गए। कौन? बृजभूषण शरण सिंह। यहाँ उन्होंने लाल कृष्ण आडवाणी जैसे दिग्गज नेताओं का साथ मिला, आंदोलन में जेल भी गए और व्यक्तिगत नाराजगी के कारण पार्टी बदलकर उन्होंने सपा ज्वाइन कर बहराइच की कैसरगंज सीट से लोकसभा का चुनाव लड़ा था और जीत हासिल की थी। और आप सभी जानते हैं कि देखिए, लोकसभा का अगर आपको सदस्य बनना होता है, चुनाव लड़ना होता है, तो कम से कम उम्र पच्चीस साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। लोकसभा सदस्य का चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा, मतदाताओं के द्वारा होता है। जिनकी उम्र 18 साल हो चुकी होती है वो लोग वोट डालने जाते हैं, मतदाता सूची में उनका नाम जुड़ जाता है। बृजभूषण शरण सिंह उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार सांसद चुने गए। उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद से 1999 तक हुए लोकसभा चुनाव में बृजभूषण शरण सिंह ने लगातार जीत हासिल की। 2004 की लोकसभा चुनाव में भी बृजभूषण सिंह ने जीत दर्ज की। 2009 में लोकसभा चुनाव में बृजभूषण शरण सिंह ने भाजपा का हाथ छोड़ समाजवादी पार्टी से चुनाव लड़ा और आप देखेंगे तिरसठ हजार वोटों से जीत हासिल की। 2014 की लोकसभा चुनाव में एक बार फिर से बृजभूषण शरण सिंह भारतीय जनता पार्टी के साथ आ गए और कैसरगंज लोकसभा सीट से चुनाव लड़कर जीत हासिल की। फिर 2019 के लोकसभा चुनाव में भी इन्होंने कैसरगंज लोकसभा सीट से चुनाव लड़ा और जीत का सेहरा अपने सर बांधा। यानी कि इनके क्षेत्र में आप देखेंगे इनकी पहुंच अच्छी है, यानी कि जीतते आए हैं। राम मंदिर आंदोलन में जेल में भी गए, ये भी याद रखिएगा।
और पंडित सिंह और बृजभूषण शरण सिंह की दोस्ती और दुश्मनी की कहानी आप देखते हैं, बड़ी चर्चा में आप लोग सुनते रहते हैं। यह कहानी गोंडा की है। कहानी है कि गोंडा जिले की सियासत के दो सबसे बड़े किरदार थे, विनोद कुमार सिंह और पंडित सिंह, और दूसरे थे बृजभूषण सिंह। और पंडित सिंह और बृजभूषण सिंह अयोध्या से सटे हुए इस जिले में हमेशा दो ध्रुव रहे हैं और ये हमेशा सुर्खियों में भी रहे हैं अपनी दोस्ती के कारण और दुश्मनी के कारण भी। ठीक है, तो एक शॉर्ट biography आप लोग कह सकते हैं, एक सामान्य जानकारी है बृजभूषण शरण सिंह के बारे में। ठीक है।